हलो और वल्कम बैक टो अनदर न्यू व्लॉग मैं हूँ दिने शेंगा दोस्तों जैसे कि आप सुब को पता है गनेश पूजा आने में सिर्फ और दो दिन बचा हुआ है और जम्शेट्पूर में कितना ही धूंदाम से गनेश पूजा को सेलिब्रेट के जाता है अलग- आप सामने देख सकता है यह है वोल्टाज बिल्दिंग यहां सब्सक्राइब में स्टेशन वाला रोड देखे जाएंगे बागवेरा दोस्तों आप बहुत बड़ा मेला लगता है अब लोग कमेंट करके बताएं कि आप लोग इस साल गनेश पूजा किस तरह से सेलिब्रे में हम पंडाल के पास पहुंच जाएंगे दोस्तों यहां पर दुर्गापुजा यह बहुत ही धूम नाम से सलिब्रेट किया जाता है कुछ दिन बाद मैं फिल से आपको ले क्या होंगा दुर्गापुजा पंडाल दिखाने दोस्तों अभी हम बाग बेड़ा पहुंच च नहीं है इतना ही सुंदर से काम किया जा रहा है और दो दिन बाद गनेश पुजा है कि खजूर की पतियों से बनाया गया है दोस्तों अब देख सकते हैं फड़ा सामने से क्लोज अप के अंदर चलते हैं और देखते हैं अंदर इसका कौन सा डिजाइन है अभी हम मोर के एक पंडाल है उसका अंदर अभी पूरी तरीका से बना नहीं है कुछी दिनों में बनके रेडी हो जाएगा और एक बहुत ही खुबशर सा पंडाल आपको यहां पे देखने को भी लेगा जो कि मोर का शेप में बना हुआ रहेगा बहुत ही उनीक सा पंडाल यहां पर बन रहा है पाक बेड़ा में तो आप लोग ज़रूर आईए यहां पर और रिजिट करिए एक बार यह एक सप्ता इतिंग यहां पर रहने वाला है हम जैसे एक लड़के से बात करके हमको पता चला तो वीडियो कैसा लग रहा है आप कमें तो चलिए थोड़ा सामने से आपको दिखाते हैं यह गनेश पुजा पंडाल कितना सुन्दर से बनाया जा रहा है देखिए कि इस तरह से काम चल रहा है कुछ जुमर इस तरह से सजाय गया है और यहां पर ही जो गनेश जी का मूर्ति यहां पर लगाया जाता है काम लगबग खतम होने ही वाला है दो दिन बाद पंडाल बन के रेडी हो जाएगा दोस्तों इस वक्त मैं हूँ बागबेडा गनेश पुजा पंडाल के अंदर आप देख सकते कितना खुप्सूरत यह पंडाल बन के रेडी हो रहा है साथ तारीकों गनेश पुजा है तब तक यह पूरी तरक से रेडी हो जाएगा उपर देख सकते हैं इस तरह से लाइट वगरा जुमर वगरा के साथ इसको बनाया जा रहा है बहुत ही खुप्सूरत चान डाल बन रहा है तो एप लोग देर मत करएं साथ तारीक होते होता है आप बहुत ही स्टारा दिखाते हैं मेल क्या-क्या यहां पर लग रहा है कुछी दिनों में लग जाएगा पुरी तरीक से देखे सब नीचे इस तरह से रखावा जमीन पर उधर भी है नाव अगेरा है कि दो दिन बाद गनेश पुजा दोस्तों तब तक यह स्टार्ट हो जाएगा और यह वाला पंडाल खुबसूरत है यह साथ में जो मोर वाला पंडाल बर्णों भी बहुत ज़्यादा खुबसूरत है देखिए सामने यह है ब्रेकडांस किस तरह से इसको बनाया जाता दोस्तों आप देख सकते नीचे मूटर वागेरा सब लगा हुआ है और यह अभी तक सेट किया जा रहा है और इधर देखिए यह बिजली जुला वाला जो नाओ वाला रेता है और अब यह सब जो देख रहे हैं सब शौप लग रहा है जहां पर तरह तरह का आपका खिलोना ओंडेगोर का इकम सब चुछ आप यह पर मिलेगा तो यह है बाग बेडा और अगर आप इस चैनल में नए को सब्सक्राइब ही कर लिजिए तो मिलते हैं अब से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाग आए आए अज़ाए